प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। लेके आई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही डिफरेंट चैनल मैसेज। साथ में आज है सिक्स सिक्स का पोर्टल, तो आप सभी को happy six six portal and आप सबको बहुत सारी लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग्स एंड बहुत सारा प्यार डिवाइन की तरफ से और मेरी तरफ से भी। आप सबकी लाइफ में बहुत पॉजिटिविटी आए एंड आप लाइफ में वो अचीव करें जिसके लिए आप यहाँ आए हैं एंड आपका सोल पर्पस आपको ज़रूर मिले। तो अब हम बात करते हैं आज के चैनल मैसेज की। तो यानी कि सिक्स सिक्स का पोर्टल वो दरवाज़ा है, वो डोर है जिसमें आप सभी टैप इन कर रहे हैं फाइव डायमेंशनल एनर्जी में। जी हाँ, पहले आप बहुत टाइम से सुन रहे थे कि फाइव डायमेंशन में जा रहे हैं, फाइव डायमेंशन में जा रहे हैं, लेकिन आज वो पल है, आज वो घड़ी है जिसमें हम सभी फाइव डायमेंशन में पहुंच रहे हैं, जिसमें पहुंचने से पहले जो हमने बहुत सारे अपने अप्स एंड डाउन को देखे, अब सारी चीज़ों को फेस किया एंड फील करते हुए हम आगे बढ़े। लेकिन अब बात ये आती है कि अगर हम फाइव डायमेंशन में जा चुके हैं तो हमको पता कैसे चलेगा? आप सबके मन में यही होगा कि मैम बताते तो सब चीज़ हैं, लेकिन हम अपने लेवल पे कैसे पता करें कि हम इस एनर्जी में हैं भी या नहीं भी। तो वही सब मैं आपको अभी एक्सप्लेन करने वाली हूँ, जिससे आपको पता चलेगा कि आप भी इस पोर्टल के अंदर जब जा रहे हैं तो आप 5D डायमेंशनल एनर्जी के साथ वर्क कर रहे हैं। लेकिन एक बात, आ, सब कुछ बताने से पहले एक बात क्लियर करूँगी। ये चीज़ जो अभी शुरू हो रही है जिसमें हम सिक्स सिक्स पोर्टल में जा रहे हैं, तो जाने से पहले हम, हमारी जो ऊर्जाएँ हैं वो हमारी चरम सीमा पे होंगी, वो हमारी हायर पीक पे होंगी, जिसकी वजह से हमको ये रियलाइज़ करना होगा एंड समझना होगा और इसको हम समझ भी पाएंगे। क्योंकि किसी भी चीज़ को जानने के लिए तब हम अपना कदम उठाते हैं जब सच में उस एनर्जी से हमें थोड़ा सा आउटकम हमारे अकॉर्डिंग थोड़ा सा डिफरेंट मिलता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपकी लाइफ में पेन नहीं होगा तो आप उसकी दवाई नहीं लेंगे। अगर मान लो आपकी बॉडी में पेन है, आपको पता चला कि यार मुझे बॉडी पेन हो रहा है, तो भी तो आप दवाई लेंगे ना। अगर आप ठीक हैं तो आप क्यों दवाई लेंगे बताइए? नहीं लेंगे ना। ऐसी ही एनर्जी जब आपके साथ में वर्क कर रही है, जुड़ रही है, थोड़ा सा वो अपना रोल दिखाएगी ताकि आप उसकी वैल्यू को समझें एंड अपनी कॉन्शियसनेस में कुछ चीज़ों को चेंज करें एंड बदलाव लेके आएँ।
लेकिन पहले मैं आपको बता दूँ कि इस समय से आपको एक काम जो याद रखना है वो ये कि अगर आप 5D डायमेंशनल एनर्जी की एनर्जीज़ को समझना चाहते हैं या फिर इसके साथ में जुड़ना चाहते हैं तो आज से, अभी से और इसी पल से आपको अपने कॉन्शियसनेस में एक हाई लेवल की एनर्जी को जनरेट करना होगा। और वो क्या है? वो अपने आप को आपको बार बार रिमाइंडर कराना है कि I am a higher soul, I am a higher soul, मैं एक हायर सोल हूँ, मैं एक डिवाइन सोल हूँ, मैं एक प्योर सोल हूँ, मैं एक लाइट हूँ। कोई भी चीज़ को आप जो आपके साथ मैच हो वो चीज़ आज से अभी से आपको कंटिन्यू अपने माइंड में रखना है, बार बार दोहराते रहना है। आपको क्यों मैं दोहराने के लिए बोल रही हूँ? बिकॉज़ आपके अंदर की जो सोल है वो सब कुछ जानती है, लेकिन आपका जो माइंड है वो भूल चुका है, बिकॉज़ ये शरीर के साथ आपको नया मिला है। जैसे जैसे जब आपको जन्म मिला तो जन्म से पहले सारी चीज़ें आपको याद थी, आपकी सोल में सब कुछ फीड है, सब कुछ रिकॉर्ड एकदम फिक्स है। लेकिन जब आप जन्म से जन्म लेकर तब इस धरती पे आए, तब आपके अंदर वो जो आपको स्पेस मिला या वो जो जगह मिली, जो वो घर मिला सोल के लिए, वो नया है। और जब नए घर में हम प्रवेश करते हैं तो हमें थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को समझने में कि वॉशरूम किधर है, किचन किधर है, बेडरूम किधर है और बालकनी किधर है, खिड़की किधर है। बहुत सारी चीज़ों को हमें देखने में, समझने में टाइम लगता है। ये तो आप जानते ही होंगे, जब हम नई जगह जाते हैं तो चीज़ों को समझने में हमें थोड़ा टाइम लगता है। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि कभी-कभी हम किसी चीज़ से टकरा जाते हैं और टकराते हैं तब हमको एहसास होता है कि अच्छा इस जगह ये चीज़ है, इसलिए मैं यहाँ पे टकरा गई, तो हमको रियलाइज़ होता है। और यही टाइम होता है जब आप बड़े, यानी जब बच्चा जब जन्म लेता है, यानी आपने जन्म लिया, बड़े हुए, इस टाइम तक आए, यानी 21, 23, 25 तक आप पहुँचे, तब तब आपके जीवन में एक ऐसा प्रोसेस चला जिसको आप फेस करते हुए आ रहे थे और वही प्रोसेस आपके अंदर के सोल को एक्टिवेट करने के लिए रोल प्ले कर रहा था। ठीक है, अगर वो चीज़ आपकी लाइफ में नहीं होती तो आप सर्चिंग मोड पे नहीं आते और आप सर्च नहीं करते और आप नहीं जान पाते कि आप कौन हैं, आपके साथ में ये जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है। तो आपने ढूंढना चाहा इसलिए आपको वो मिला, आपको समझ में आया कि समथिंग कुछ डिफरेंट है मेरे साथ। ठीक है, तो तब आपको पता चला।
तो ऐसे ही तो आपका माइंड ना भूल चुका है अपनी सोल की हायर वाइब्रेशन को एंड अपनी सोल की प्योरिटी को। तो अब आपको क्या करना है, जब इस पोर्टल में आप जा रहे हैं तो पहले तो अपने कॉन्शियसनेस में इस बात को बार बार डेवलप करना है। इससे होगा क्या, पहली नंबर बात कि जो भी डाउन एनर्जी आपको खींच रही है, जो भी आपके अंदर के डार्क साइड बाहर आ रहे हैं, वो यहाँ पे बैलेंस होना शुरू हो जाएंगे। वो यहाँ पे एक अपनी बैलेंस एनर्जी को क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। आपको जो मान लो कि जैसे कि बेवजह ही ना आप थोड़ा सा डाउन या लाइक सोते हुए फील कर रहे हैं या मतलब किसी चीज़ में मन नहीं कर रहा है, और अब बार बार उस समय दोहराओगे I am beautiful, I am higher soul, I am high vibration, I am high frequency, तो आप थोड़े से ही देर में पाएंगे कि आपका वाइब्रेशन जो है वो बढ़ना शुरू हो गया है। क्यों बढ़ना शुरू हो गया है? क्योंकि आपकी सोल जो है फाइव डायमेंशन में जाना शुरू कर देती है। बिकॉज आपका मन अगर इस समय कनेक्ट होगा तो ही आपकी सोल ट्रैवल कर पाएगी। जब तक हमारा माइंड माइंड बॉडी और स्पिरिट तीनों अलाइनमेंट में नहीं आते, तब तक हम उस हायर वाइब्रेशन को नहीं फील कर पाते हैं, उस फ्रिक्वेंसीज़ को नहीं जुड़ पाते हैं। अगर हमारा मन ठीक नहीं है, मन हमारा लो है, तो हम क्या करेंगे, बॉडी हमारा लो हो जाएगा, और बॉडी लो हो जाएगा तो सोल तो बेचारी क्या करेगी, वो आपको बार बार समझाएगी भी तो आपकी ओवर थिंकिंग में आप उसको, उसकी आवाज़ को पहचान ही नहीं पाओगे, आपकी उसकी गट फीलिंग को समझ ही नहीं पाओगे। तो सोल आपके ऊपर डिपेंडेड है, यानी कि आपकी बॉडी और आपके माइंड पे डिपेंडेड है। तो अपने माइंड और बॉडी को क्या करना है, रिप्लेस करना है या चेंज करना है, उसको रिपेयर करना है, उसको बार बार रिमाइंडर कराना है कि आप कौन हैं, ठीक है। अपनी वाइब्रेशन को हाई लेके रखना है। जैसे ही आप हाई वाइब्रेशन की तरफ आपका बॉडी और आपका माइंड वर्क करना शुरू करेगा, ऑटोमेटिकली आपकी सोल दोनों चीज़ों से कनेक्ट हो जाएगी और फिर वो Experience जो आप करेंगे वो फिर लाजवाब होगा, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ये करना है, आज से अभी से ये चीज़ अपने मन में बार बार एक हाई डायमेंशन की तरफ सोचना है, एक हाई वाइब्रेशन की तरफ रखना है। भले ही सराउंडिंग में कुछ भी सिनेरियो चल रहा है, बट आपको हाई वाइब्रेशन में अपना आ, मन रखना है, अपनी कॉन्शियसनेस में ये एनर्जी बार बार जनरेट करनी है, ठीक है। अब मैं बात करूँ आपको कैसे पता चलेगा कि आप 5D डायमेंशन में जा चुके हैं। तो सबसे पहले आप चाहें तो नोट्स बना सकते हैं, लिख सकते हैं, तब तब आपको पता चले, ठीक है। तो पहले तो फुल ऑन बॉडी आपकी असेंशन फील करेगी, फुल ऑन बॉडी में एक वाइब्रेशन फील हो सकता है एंड आपकी पूरी बॉडी जैसे लग सकता है कि जैसे कि कंपन कर रही है, हाई वाइब्रेशन को जॉन क्रिएट कर रही है। तो इस समय आपको ये इंडिकेट कर रही है आपकी बॉडी, आपका माइंड, आपकी सोल कि आपका जो वाइब्रेशन है वो हाई वाइब्रेशन के साथ लिंक हो चुका है, कनेक्ट हो चुका है और इस समय बॉडी जो है उस एनर्जी को क्या कर रही है, ऑब्जर्व कर रही है। जब फुल बॉडी आपका वाइब्रेट हो रहा होता है, फुल बॉडी जब आपका कंपन कर रहा होता है, इट मीन्स कि आपकी सोल जो है नॉलेज को डाउनलोड कर रही है। आपकी बॉडी जो है वो तो कंपन कर ही रही है, लेकिन आपकी सोल जो है अपने अंदर के नॉलेज को एक्टिवेट कर रही है, अपनी एनर्जीज़ को अनलॉक कर रही है और वो वाइब्रेशन को क्या कर रही है, अपने अंदर फीड कर रही है, अपने अंदर डाउनलोड कर रही है, जिस वजह से आपकी जो फुल बॉडी है वो वाइब्रेट कर रही है, वो एकदम से हाई फ्रिक्वेंसी में जा रही है। तो यहाँ पे क्या चीज़ समझ में आनी चाहिए आपको कि जब आपको हाई वाइब्रेशन हो रहा है, full on body high vibration में जा रही है, तो पहली नंबर बात फियर नहीं लाना है कि ये क्या हो गया, मुझे क्या हो रहा है, मैं मेरे साथ में ये क्या चीज़ घट रही है, ये समथिंग क्या है। तो अगर आपके अंदर जब डर पैदा होगा तो आपकी जो सोल है, आपकी जो रियल प्योर सोल है, वो संकुचित होना शुरू हो जाएगी या सिकुड़ना शुरू हो जाएगी, क्योंकि वो भय पैदा कर रही है। ये चीज़ आपके अंदर जो आपका माइंड है वो भय पैदा कर रहा है, बिकॉज़ आपको क्या हो रहा है, कंपन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, तो आपके अंदर भय आ रहा है। तो अगर भय आएगा तो आपकी सोल क्या है, सिकुड़ना शुरू कर देगी, आपका ऑरा सिकुड़ना शुरू कर देगा। और फिर क्या होगा, वही असेंशन, वही वाइब्रेशन, हाई वाइब्रेशन को डाउनलोड करने के बजाय थोड़ी सी अननेसेसरी एनर्जी उसको डाउनलोड कर लेगा, बिकॉज आपका जो लिंक जुड़ा हुआ था, जो आपका ऑरा फैल रहा था और यूनिवर्सल एनर्जीज़ को एंड यूनिवर्सल विजडम को डाउनलोड कर रहा था, नॉलेज को ग्रेन कर रहा था, वो क्या हो गया, संकुचित हो गया, वो क्या हो गया, सिकुड़ गया। और जिसकी वजह से आपने क्या किया, डाउन फेस की चीज़ों को कंज्यूम करना शुरू किया। फिर क्या होगा, आपके अंदर फियर पैदा हुआ तो फिर आपको लगेगा, आपको सबसे पहले मृत्यु का भय सताएगा कि यार ये क्या हो रहा है, मुझे कुछ हो ना जाए, मेरा मेरा साथ कुछ गलत ना हो जाए, ये प्रॉब्लम सताएगा। और उसके बाद आपके जीवन में जो भी घटनाएँ घटी हैं पास्ट लाइफ में, जो भी आपका लाइफ रहा है, जो अच्छा है या बुरा है, जैसा भी रहा है, वो सब कुछ आपके अंदर चलना शुरू हो जाएगा, जो कि आप एक अर्थ की मैट्रिक्स में फंसना शुरू करेंगे। यानी कि जो आपका असेंशन शुरू हुआ है वो आपकी अर्थ की मैट्रिक्स में क्या होगा, उलझ जाएगा। और फिर आप कहोगे कि मैम हमने ये फील तो किया लेकिन हमको इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं दिखा, वापस से हम वही लूप में फील कर रहे हैं, हमारे अंदर वही चीज़ over thinking, anxiety and trauma, fear, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर से जा नहीं रही हैं। आपने तो बोला था कि हम असेंशन हो रहे हैं, हम हाई फाइव हाई डायमेंशन में शिफ्ट कर रहे हैं, तो ये हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? तो डियर, इस, ये, इसका रीज़न ये है कि आपने सबसे पहले जब आपके अंदर ये असेंशन हुआ तो आपने फियर को क्रिएट किया, और फियर क्रिएट हुआ तो आपका जो ऑरा है वो आपका क्या हो गया, अपने आप में बाउंड हो गया, अपने आप में सिकुड़ना शुरू हुआ। और सिकुड़ना शुरू हुआ तो आपके अंदर की जो डार्क साइड है, बाहर की जो डार्क साइड है उसको उसने कंज्यूम करना शुरू किया। देखो इस चीज़ को ऐसे समझो जैसे कि एक बवंडर होता है, बवंडर जब उठता है, ठीक है, तो वो क्या करता है, अपने आसपास के मट्टी को, रेत को और चाहे कागज़ हो, पोलोथीन हो, सबको उड़ाना शुरू कर देता है, क्योंकि वो घूम रहा है, वो चक्र घूम रहा है। अब उसके आसपास जो कुछ भी आ रहा है वो क्या कर रहा है, उसको सबको खींच रहा है, सबको अट्रैक्ट कर रहा है, चाहे वो मिट्टी है, चाहे वो कुछ भी है, एक्स वाई जेड, कागज़ है। आपने देखा होगा आंधी तूफान आता है, दूर दूर तक कागज़ पोलोथीन चले जाते हैं, बिकॉज वो अट्रैक्ट कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे वाइब्रेशन क्रिएट हो गई है, बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंसी क्रिएट हो गई है, जिसकी वजह से हर चीज़, यानी कि वहाँ पे एनर्जी का रोल बहुत ज़्यादा है और वो जिस वजह से वो उन चीज़ों को भी क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है, खींच रहा है। इसी तरह आपके बॉडी के अंदर सर्किल टाइप में एनर्जी का असेंशन होता है और एनर्जी क्या है, बढ़ना शुरू होती है। आपको फुल ऑन बॉडी पे क्या होता है, असेंशन होता है, पैरों से लेके सर तक वाइब्रेट फील होता है और एकदम से लगता है जैसे कि क्या हो जाएगा। तो वो जो वाइब्रेशन आपको हुआ है, पहली नंबर बात तो वो क्या कर रहा है, अगर नॉर्मली आपका हुआ है तो वो वाइब्रेशन घूमता हुआ आपका यूनिवर्सल एनर्जी के साथ में कनेक्शन बनाएगा, 5D लेवल के साथ में कनेक्शन बनाएगा एंड बहुत सारे dimensional and universal cosmic rays के साथ में क्या करेगा, कनेक्शन बनाएगा। लेकिन अगर वहीं अगर आपने अपने मन में फियर को जनरेट किया है तो फियर क्या करेगा, यूनिवर्सल एनर्जी तो आपने रिसीव की, साथ में क्या हुआ, आपके अंदर के डार्क साइड को भी एक्टिवेट कर लिया, आपने अपने अंदर के उन इशू को भी एक्टिवेट कर लिया जो फियर से आ रहे हैं। तो अब क्या होगा, ये दोनों चीज़ें वर्क करेंगी तो आप थोड़े टाइम में बहुत पॉजिटिव फील करोगे, थोड़े टाइम में फिर डाउन हो जाओगे, फिर पॉजिटिव फील करोगे, फिर डाउन हो जाओगे। ये जो सिनेरियो चलेगा वो आपके वजह से होगा, बिकॉज आपने अपने एनर्जी में एक डर को कंज्यूम कर लिया है। यानी कि जो वाइब्रेशन, जो एनर्जी रेट्रोग्रेड हो रही है, घूम रही है आपकी सराउंडिंग में, वहाँ पे कुछ ऐसे हिस्से भी आ गए हैं जो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम कराएंगे। तो जब जब आप जिस जिस एनर्जी के कांटेक्ट में आओगे 24 घंटे में, तो आपको यही फील होगा कि कुछ घंटे हम बहुत पॉजिटिव हैं, कुछ घंटों में हम बहुत लॉस फील कर रहे हैं, कुछ घंटे में हम साइलेंट फील कर रहे हैं, यानी कि अपने अपने लेवल पे ये चीज़ आप फील करोगे। तो आपको क्या करना है, ये आपके साथ होगा और हो भी चुका है, एक दो बार तो आपके साथ हो चुका है और आगे और होगा, क्योंकि हम इस पोर्टल में जा रहे हैं। तो अब ये चीज़ बढ़ेगी, आपकी बॉडी फुल ऑन वाइब्रेट करेगी। तो उस समय क्या करना है, उस समय अब तक जो हुआ उसको ध्यान नहीं देना। जाने अनजाने में आपने अगर कुछ गलती कर भी ली है तो उसको लेट गो कीजिए, उसको सोच के अब अपनी एनर्जी को ख़राब नहीं करना है, क्योंकि वो जा चुकी है। अब आपकी नई एनर्जी क्रिएट हो रही है, नया वाइब्रेशन क्रिएट हो रहा है। तो इसमें जब भी आपको फुल ऑन बॉडी असेंशन हो, बॉडी कंपन हो, बॉडी वाइब्रेट करे, तो आपको यही बार बार रिपीट करना है कि I am very higher soul, एक हायर फ्रिक्वेंसी हूँ, मैं लाइट हूँ, मैं पॉजिटिविटी हूँ, जो भी चाहें, जो आप बोलना चाहें, लेकिन पॉजिटिव, ठीक है। I am I am very high frequency, ऐसे भी आप बोल सकते हो। तो उसमें क्या होगा ना कि आपके अंदर का पॉजिटिविटी प्लस सराउंडिंग में जो आपकी असेंशन हो रही है वो पॉजिटिविटी, दोनों एक साथ अलाइन होकर के इस समय आपके चक्राओं को एकदम से अलाइनमेंट में लाएंगे, आपकी एनर्जीज़ को कनेक्ट करेंगे, आपकी एनर्जीज़ को एम्ब्रेस करेंगे और इनडायरेक्टली नहीं बल्कि डायरेक्टली आपको 5D डायमेंशनल का अनुभव करा देंगे। उस समय, यानी उस समय से आपकी एनर्जीज़ आपको फील होना शुरू हो जाएंगी कि यस, ये होता है 5D डायमेंशनल की एनर्जी। क्योंकि जब आप फाइव, 5D डायमेंशनल की एनर्जी में टैप इन करेंगे तो क्या होगा, आपकी इमोशनल एनर्जी चेंज हो जाएगी, आपकी फीलिंग चेंज हो जाएगी, आप मन में शांत हो जाएंगे। इमोशनली जो आपके अंदर, अ, बहुत ज़्यादा जैसे चीज़ों को लेकर के एक मायूसी चलती है, एक गुस्सा चलता है, एक निराशा चलती है, वो ख़त्म हो जाएगी। आप कहेंगे ओके, इट्स ओके, जो भी है ओके, ये सब चलता रहता है, ये, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सब तो नॉर्मल सी चीज़ें हैं, इनमें क्या ही पढ़ना। तो यानी कि आप उस चीज़ में फिर उभरना सीख जाएंगे, यानी कि उसकी वाइब्रेशन जो आपको इस समय, अ, अ, यानी कि पहले अभी जैसे आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर के, अ, परेशान हैं, तो वो फ्रिक्वेंसी आपको कनेक्ट नहीं कर पाएगी, बिकॉज उसका फ्रिक्वेंसी का जो, अ, एनर्जी लेवल है वो डाउन है और आप इंटरनली एंड आउटर, यानी कि जो आउटर एनर्जी क्रिएट हुई है वो, और प्लस इंटर लेवल पे आपकी एनर्जी हाई है, तो वो उसको मौका नहीं मिलेगा आपके साथ कनेक्शन बनाने का। मौका यहाँ पे आप देते हैं। जब आप अपने अंदर फियर, एंजाइटी एंड मायूसी को क्रिएट करते हैं, तब आप एनर्जी को न्योता देते हैं, एनर्जी को मौका देते हैं, और तब वो आपसे क्या करती है, जुड़ना शुरू हो जाती है और फिर आपके साथ में यही युद्ध चलता रहता है, कभी हाई कभी लो, कभी हाई कभी लो, कभी हाई कभी लो, क्योंकि आप इसी टैपिंग में हैं। तो आपको क्या करना है, समझ में आया ना ये चीज़ आपको? तो 5D डायमेंशनल का एक पहला पॉइंट आपका मैंने क्लियर कर दिया है कि जिस किसी को भी असेंशन हो रहा है, फुल ऑन बॉडी असेंशन हो रहा है, आपको बधाई हो, आप इस, अ, 5D लेवल में जा चुके हैं। बट जाना तो आसान है, लेकिन इस एनर्जी को संभालना भी तो बहुत आसान नहीं है ना। तो संभालने के लिए मैंने आपको बताया है कि जब भी फुल ऑन बॉडी असेंशन हो, आपको पॉजिटिव सोचना है और 24 घंटे आज से अभी से अपने आप को पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाना है। I am wonderful soul, I am positivity, I am higher soul, जो भी आप बोल सकते हैं, बट अपने मन में एक हायर कॉन्सेप्ट को क्रिएट करना है। जब आपका ये एनर्जी आपके माइंड में बहुत ज़्यादा हो जाएगा एंड आपके अंदर तक कनेक्शन बना लेगा, तब ये आपके अंदर की जो बार बार की लो फ्रिक्वेंसी को आप फील करते हैं थ्री डी लाइफ की एंड फोर डी डायमेंशन की, ये चीज़ आपको प्रॉब्लम नहीं करेगी। अच्छा, four D four D dimension क्या है आप लोग जानते हैं? फोर डी डायमेंशन वो है जो आप ड्रीम देखते हो, ठीक है। फोर डी डायमेंशन वो है जो आप ड्रीम देखते हो, जिसमें बहुत सारी सोल आपसे कनेक्ट करती है, बहुत सारे दुख आप देखते हैं, बहुत सारे लोग आपसे जुड़ते हैं। और फोर डी डायमेंशन थोड़ा थोड़ा हमारा पास्ट लाइफ को भी दिखाता है जहाँ पे हम आए हैं। तो फोर डी डायमेंशनल एनर्जी जो है हमको ना भ्रमित भी करती है, क्योंकि four D dimensional not true, मतलब हंड्रेड वन परसेंट ट्रू नहीं है। तो वहाँ पे भ्रमित भी है और वहाँ पे सच भी है। तो ये हमें देखना होता है कि कौन सी चीज़ हमें क्या भ्रमित करा रही है। तो कभी-कभी ड्रीम हमें क्या करते हैं, परेशान कर देते हैं, तो क्यों वो चीज़ है कि आपको एनर्जी खींच रही है, जो आपकी पॉजिटिव एनर्जी है वो फोर डी डायमेंशनल की एनर्जी आपसे रिसीव कर रही है। चलो फिर कभी मैं फोर डी डायमेंशन का प्रॉपर बताऊंगी, लेकिन हाँ हम अभी बात कर रहे हैं फाइव डी डायमेंशनल की। और एक बात जो कि मैंने बताया फुल ऑन बॉडी जो जिसको असेंशन हो रहा है, आप मान लीजिए आप फाइव डी डायमेंशन में जा चुके हैं, बस आपको काम करना है अपने आप पे, ठीक है। दूसरे यहाँ पे कुछ सोल को, कुछ हमारी फैमिली को या मैस्कुलिन को चक्रास घूमते हुए फील होंगे, रूट चक्रा घूमता हुआ या फिर हार्ट, सबसे ज़्यादा तो हार्ट चक्रा फील होगा। किसी को भी यहाँ पे हार्ट चक्रा सबसे ज़्यादा फील हो रहा है ना, समझ जाइए, लिख के ले लीजिए कि आप फाइव डी डायमेंशन के साथ कनेक्शन बना रहे हैं। बट जैसे मैंने फर्स्ट के लिए कहा कि आपकी जब बॉडी असेंशन हो रही है तो अगर आपके मन में फियर है तो वो चीज़ क्या करेगी, आपको पलटवार करेगी। ऐसे ही अगर आपके हार्ट चक्रा में कोई चीज़ का गिला, शिकवा, दुख, दर्द है तो वो क्या करेगा, वो आपको पेन फील कराएगा। आप जब हाई, जब आप हार्ट चक्रा से कनेक्ट हुए और हार्ट चक्रा जब आपका फाइव डी डायमेंशनल से कनेक्शन बना रहा है, क्योंकि five D sorry heart chakra जो है हमारा वो सेंटर पॉइंट है जहाँ हमें नॉलेज दी जाती है और हमसे ली जाती है, ठीक है। हम प्रेयर करते हैं, हम किसी चीज़ को बोलते हैं, दिल से बोलते हैं, और इसीलिए वो चीज़ हमारी यूनिवर्स यूनिवर्स में जाके कंप्लीट हो जाती है। इसका मतलब कि हमारी जो बोलने की या हमारी जो प्रेयर है, जो हमारा जो इच्छा है, वो हमारे यूनिवर्स में कहाँ से पहुँच रही है, हमारे हार्ट चक्रा से। अगर यूनिवर्स को हमसे कुछ कहना हो या यूनिवर्सल एनर्जी हमें रिसीव करनी हो तो हम कहाँ करेंगे, हार्ट चक्रा पे, ठीक है। तो हमारा हार्ट चक्रा जो है वो एक तरह से आदान प्रदान करने वाली जगह है, लेकिन वहाँ पे अगर हमने बुराई को, दुख को, अपेक्षाओं को, जेलेसी को, नफ़रत को, इन चीज़ों को कैरी करके रखा है, तो आपको क्या क्या संदेश दे रहे हो आप यूनिवर्स को, क्या मैसेजेस आप भेज रहे हो, आपको खुद पता चल गया होगा। और वही चीज़ फिर क्या हो रहा है आपके पास, रिटर्न हो रही है, वापस हो रही है। तो आप ये मत कहिए कि मेरे साथ जो ये हो रहा है ये क्यों हो रहा है, उसका रीज़न आप खुद स्वयं हैं, क्योंकि आपने वो एनर्जी यूनिवर्स को दी है। आपके दिल में जो है, चाहे वो नफ़रत है, चाहे वो प्यार है, चाहे वो गुस्सा है, चाहे वो जेलेसी है, कुछ भी है, वो चीज़ आप रिटर्न पा रहे हैं क्योंकि आपने वो यूनिवर्स को भेजा है। आपके थ्रू, आपके हार्ट चक्रा से आपके कुछ मैसेजेस को कैरी किया गया, आपके आ, कुछ पॉइंट्स को वहाँ पे नोट किया गया और उस नो उस पॉइंट्स पे वर्क किया गया और उस पॉइंट्स को आपके लिए कंप्लीट करके थ्री डी लाइफ में भेज दिया। ठीक है, तो अब क्या करना है आपको? आपको करना है अपने हार्ट चक्रा का क्लींजिंग, अपने हार्ट चक्रा को प्योरिटी के साथ जोड़ना है, नेचर के साथ जोड़ना है। अगर आपके हार्ट चक्रा में पेन हो रहा है, किसी भी चक्रा पे बहुत ज़्यादा आपको एनर्जी फील हो रही है, आप 5D डायमेंशन में चल रहे हैं, बस अगर आपको बॉडी पेन इस समय हो रहा है, इट मीन्स कि आप कुछ गलती कर रहे हैं। आपके दिल में, आपके हार्ट चक्रा पे कुछ ऐसी चीज़ें चल रही हैं जो कि आपके लिए अच्छी नहीं है और इसीलिए आप उस एनर्जी को क्या कर रहे हैं, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। तो ये आपको नहीं करना है। आज से जान के चेक कीजिए आपके दिल में क्या-क्या पड़ा है, क्या-क्या भर के रखे हो, उस सबको ख़त्म कीजिए, उस सबको जाने दीजिए, उसको सिर्फ अनकंडीशनल लव से भरिए, अनकंडीशनल प्यार से भरिए, सबके लिए ब्लेसिंग्स और प्यार से भरिए। तब उसके बाद देखिए कि आप कितने अच्छे से यूनिवर्सल एनर्जी के साथ में कनेक्शन बना पाते हैं। ठीक है, मैंने कहा इमोशनली आप चेंज हो जाएंगे, इमोशनली आपकी एनर्जी बहुत अच्छे से पीसफुल फील कर रहे हैं, जो भी रिलैक्स हैं, थॉटलेस फील कर रहे हैं, साइलेंट जोन फील कर रहे हैं, आप 5D लेवल में जा चुके हैं। जो जो 5D लेवल में गया है, अब मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि करना क्या है। जो जो भी यहाँ पे इस इस एनर्जी को फील कर रहा है, 5D डायमेंशनल एनर्जी को फील कर रहा है, आपके लिए बधाई हो, बहुत बहुत ब्लेसिंग्स। लेकिन अब आपको क्या करना है, अपने अं-, अंदर, अपने भीतर कोई भी नेगेटिविटी को नहीं लाना है, थॉट्स को नहीं लाना है। थॉट्स हमसे रुकते नहीं हैं, ऑफकोर्स थॉट्स पे हमारा कंट्रोल नहीं है, लेकिन कंट्रोल है। कैसे कंट्रोल नहीं है? क्योंकि आप अपने थॉट्स के प्रति अवेयर नहीं हैं, इसलिए आपको कंट्रोल नहीं है। आपको क्या करना है, अपने थॉट्स को देखने का 10 मिनट 20 मिनट टाइम निकालिए। आप बोलेंगे ना कि मुझे आज मेरा थॉट्स देखना है, मैं देखना चाहती हूँ कि मेरे दिमाग में चलता क्या है। आप यकीन मानिए कोई थॉट नहीं आएगा। जब आप होश के साथ देखेंगे ना, कोई थॉट नहीं आएगा। लेकिन जब आप कोई काम कर रहे होंगे, कुछ भी खाना बना रहे हो या काम कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, लेकिन थॉट चल रहा होगा, क्यों? क्योंकि थॉट्स को तभी मौका मिलता है जब आप बेहोशी में होते हो। जब आप होश में होते हो तब थॉट्स के लिए जगह नहीं है। तो क्या करना है? प्रेजेंट मोमेंट में रहने की कोशिश कीजिए, अपने आप को बार बार रिमाइंडर कराइए, मैं क्या कर रही हूँ, मैं खाना बना रही हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं जॉब कर रही हूँ, मैं वॉक कर रही हूँ। ये बार बार रिमाइंडर कराइए, क्योंकि आपका इस समय पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है, प्रेजेंट मोमेंट में रहना बहुत ज़रूरी है। और ये तभी पॉसिबल है जब आप अपने प्रति अवेयरनेस में आएंगे, जागृत अवस्था में आएंगे, क्योंकि यहाँ पे 5D डायमेंशनल की एनर्जी लग चुकी है। अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एनर्जीज़ को कैसे कनेक्ट करते हो, कैसे क्रिएट करते हो। मैंने अभी बताया ना असेंशन का आपको, असेंशन हम सबका हो रहा है, लेकिन असेंशन के साथ साथ में हमारे अंदर जो चल रहा है ना, वो भी अश-, वो भी असेंडेड हो रहा है, वो भी बढ़ रहा है, क्योंकि हमने उस पर काम नहीं किया। तो उसको समझो। जो बार बार आपको हाई और फील हो रहा है ना, आई मीन लो फील हो रहा है ना, उसका री, री, रीज़न यही है कि आपने अपनी असेंशन में वो चीज़ क्रिएट करके रखी है। तो फुल ऑन उस चीज़ को जाने दीजिए, जो भी फियर है उसको स्वीकार कीजिए, क्योंकि आप अपनी विल पावर को एक्टिवेट कीजिए। आपको ये चीज़ बार बार रिपीट करना है कि आप एक हायर सोल हैं और ये सब हायर सोल की डाउन एनर्जी है, जो फियर है, एंजाइटी है, ये सिर्फ एक नॉर्मल फेस है और ये मुझसे बड़ी नहीं है, मेरे, मेरी पॉजिटिव एनर्जी से बड़ी नहीं है। तो वो अपने आप ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। आपको भागना नहीं है, समझना है कि ये, ये, ये क्या है, ऐसे नहीं करते, हाँ चल छोड़ जाने दे, ये इसका क्या होगा, हाँ इससे ही डर गई, ऐसा बोलते नहीं है, क्या लड़की है इससे ही डर गई। तो वो चीज़ आप करोगे आगे चल के, ठीक है। इसी तरह इस चीज़ को लो कि है ये कोई डर है, चलो छोड़ो, मैं तो इससे भी ज़्यादा पावरफुल हूँ। ये अपने कॉन्शियसनेस में बिठाओ, ये अपने दिमाग में बिठाओ, ताकि आप इसके लेवल पे जीना शुरू करोगे। ये कंटिन्यू अपने आप को रिमाइंडर कराओ, I am higher soul, I am pure soul, I am wonderful soul, I am divine soul. ये बार बार अपने आप को रिमाइंडर कराओ, तभी इस 5D लेवल पे ढंग से रह पाओगे, वरना फिर आप लो, लो वाइब्रेशन में चले जाओगे। तो ऑप्शंस आपके हाथ में हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे इस एनर्जी के साथ में वर्क करते हैं। लेकिन सभी इस समय हाई वाइब्रेशन में जा चुके हैं और सब अपने अपने लेवल पे वर्क करेंगे, बहुत Experience भी करेंगे। वो एक्सपीरियंसेस क्या होंगे वो मैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको ये बता रही हूँ कि अब तक जो किया कोई बात नहीं, हो गया, चला गया, पास्ट था, गुजर गया, लेकिन आज जो कर रहे हो वो होश के साथ करो, क्योंकि ये पोर्टल बहुत अवेयरनेस के साथ में आप निकाल पाओगे, वरना बहुत प्रॉब्लम भी फील कर सकते हो। खासकर फेमिनिन आपकी एनर्जी बहुत हाई रहेगी, बहुत पॉजिटिव रहेगी, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड फील करेंगे आप यूनिवर्सल एनर्जी से। बस शर्त है कि आप अपने अंदर के उस डार्क साइड को समझ पाओ जो आपको डैमेज करता है, ठीक है। तो यह गाइस ये है आपके लिए चैनल मैसेज। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुआ है। जो भी है कमेंट करके मुझे बताइएगा। बाकी की इन्फॉर्मेशन मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगी, तब तक अपना ध्यान रखिए। साथ में मेरी आज से क्लासेस शुरू हो रही हैं, इनर वर्क क्लासेस 41 डेज़ की क्लासेस हैं जो कि 8 बजे से शुरू होंगी। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, मेरे साथ इनर वर्क करना चाहते हैं तो आपका वेलकम है। उससे जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, वहाँ मुझे आप व्हाट्सअप से फॉलो कर सकते हैं। एंड डिस्क्रिप सॉरी क्या बोलते हैं उसको <laughs> कम्युनिटी पोस्ट में वहाँ पे भी मैंने डाला हुआ है, वहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। एंड बताइएगा मैंने जो पेंटिंग बनाया है वो कैसा लगा आप सबको। मैंने ये रात को बनाया, बहुत टाइम से, मतलब मुझे मेरा एक हॉबी है, हालांकि मैंने सीखा नहीं है, लेकिन मेरी एक हॉबी है पेंटिंग करना। तो बहुत टाइम से मैं नहीं कर पा रही थी, बहुत बिज़ी थी, लेकिन कल मैंने सारा टाइम निकाल के रात को करीब मैंने इसको दो, दो बज के तीस मिनट पे कंप्लीट किया था। रात को मैंने इसको बनाया प्रॉपर, और बताना कैसा बना है। मुझे अच्छा लगता है पेंटिंग करना और मैं बहुत जल्दी और भी वीडियोस में आई मीन पेंटिंग आपके साथ शेयर करूँगी। And thank you so much. मुझे पता नहीं क्यों आप सबसे एक बहुत लव वाली एनर्जी फील हो रही है, तो love you so much my soul family and God bless. Bye bye.